Good evening everyone, welcome to the class. आज करते हैं BEE PASTURAGE। हनी बीज किस पर फीड करती हैं? वो फीड करती हैं पोलन एंड नेक्टर पर। ठीक है, तो हनी बी का या बीज का पास्चरेज क्या होगा? वो फ्लावरिंग प्लांट्स जो पोलन और नेक्टर प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो अगर हम इसे डिफाइन करें तो क्या, अ, कैसे करेंगे कि BEE PASTURAGE it is, क्या होता है, is the, it is the availability of, किसकी availability of nectar and pollen providing flowering plants, providing flowering plants, right. So उसे हम BEE PASTURAGE कहते हैं और BEE PASTURAGE को बी फोरेज का भी नाम दिया हुआ है। ठीक है, अब आप देखो कि क्या होता है कि हनी बी प्लांट्स, अ, पर जाती है किसके लिए? नेक्टर एंड पोलन। ठीक है, नेक्टर से क्या मिलता है हनी बी को? शुगर मिलता है और शुगर से जो है एनर्जी मिलती है, राइट। दूसरा, नेक्टर में जो शुगर है वही हनी में कन्वर्ट की जाती है by the worker honey bees. ठीक है, नाउ पोलन जो है, pollen is rich source of protein and minerals. ये किसके लिए चाहिए? ये जो है हनी बी की ग्रोथ के लिए चाहिए। तो यानी कि ये दोनों सोर्स नेक्टर एंड पोलन जो कि कहाँ से अवेलेबल होते हैं? फ्लावर से अवेलेबल होते हैं। ये जो है, ये फ्लावर्स जो है, जो है ये बी फूड का, या BEE PASTURAGE का हम इनको अवेलेबिलिटी को BEE PASTURAGE बोलते हैं, correct. Now there are certain characteristics of BEE PASTURAGE. वो कैरेक्टरिस्टिक्स हम एक एक करके लेंगे अब। फर्स्ट वन इज, अगर हम बी का जो फोरेजिंग एरिया है वो हम, यानी कि the area up to which it can travel from its bee hive, वो जो है वेरी करता है, वो 3 किलोमीटर से 5 किलोमीटर तक का भी हो सकता है। ठीक है, अगर बी 5 किलोमीटर के बियॉन्ड जाती है तब जो है एनर्जी गेन जो है वो कम होती है, लेस होती है, और एनर्जी जो है एक्सपेंडिचर जो है वो ऐसे में ज़्यादा होता है। ठीक है ना, एक्सपेंडिचर इज मोर, तो, तो, there is, there is no point in going beyond 5 kilometre, because उस, उससे जो है ना तो बी हाइव को कोई फ़ायदा होता है और ना ही बी को खुद फ़ायदा होता है, correct. Another characteristic is if you see the minimum temperature. अगर हनी बी जो है को जो मिनिमम टेम्परेचर एक्टिव होने के लिए चाहिए वो है नाइनटीन, अ, थर्टीन डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना। ये जस्ट यानी कि थर्टीन से कम जब टेम्परेचर होता है तो बी की एक्टिविटी कम होती है, यानी कि फोरेजिंग जो है वो कम होती है। और नाइनटीन डिग्री सेल्सियस पर बीज जो है वो मैक्सिमम एक्टिवेट, एक्टिव होती हैं और बी फोरेजिंग भी उस टाइम पे, उस टेम्परेचर पर ज़्यादा होती है, ठीक है। नाउ अनदर कैरेक्टरिस्टिक इज, तुम्हें पता है कि अर्थ जो है, if it has got you know equator, north pole, south pole, right, many longitudes, इस तरह लॉन्गिट्यूड्स होते हैं ना, then they have latitudes also. तो ये लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड की पोजीशन पर भी डिपेंड करते हैं कि किस लोकेशन पर जो है बी हाइव लोकेटेड है और उसके आसपास जो है जो वेजिटेशन है वो कैसी है, that also decides bee pasturage, correct. Now if you, यानी कि जो, अ, बी, अ, बी सोर्स है या नेक्टर या, अ, पोलन सोर्स है वो डिफर करता है, हर, हर लैटिट्यूड पे वो डिफर करता है, ठीक है। अनदर कैरेक्टरिस्टिक इज कम्युनिकेशन। हमने पिछली क्लास में ही किया था कि बी जो है फूड सोर्स के बारे में कैसे कम्युनिकेट करती है by two type of dances, इधर इट इज राउंड डांस और इट इज वैगल डांस। हमने डिटेल में लास्ट क्लास में किया था, जिन्होंने नहीं देखा वो देख सकते हैं। राउंड डांस से जो है डायरेक्शन का तो पता नहीं चलता, बट बीज को पता चल जाता है किसी, अ, मतलब शॉर्ट डिस्टेंस पर ही फूड जो है वो लोकेटेड है। वैगल डांस से क्या है, डायरेक्शन भी पता चलती है और डिस्टेंस भी पता चलता है किस डायरेक्शन में कितने डिस्टेंस पर, यानी कि कित-, लॉन्ग डिस्टेंस अगर होता है तो उसमें वैगल डांस का यूज़ होता है और उससे बी जो है एग्जैक्ट सोर्स ऑफ फूड की लोकेशन जो है वो कम्युनिकेट कर देती है, correct. Now another, uh, you know characteristic is geographical location. Geographical location का मतलब क्या है कि डिपेंड करता है कि बी हाइव की लोकेशन, कि कहीं आसपास डेजर्ट तो नहीं है या आसपास फॉरेस्ट तो नहीं है या आसपास प्लेन एरिया है या यू नो समवेयर, uh, कोई वाटर बॉडी जो है आसपास लोकेटेड है। तो ये जोग्राफिकल लोकेशन भी बी पास्चरेज को डिसाइड करती है, correct. Now another characteristic is if you see कि अगर हम बी पास्चरेज, अ, देखें तो बी पास्चरेज में बहुत सारे ऐसे फ्लावरिंग प्लांट्स और ट्रीज भी आ, आते हैं जिससे कि good type of honey bee is produced. जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखो आप, मैंगो ट्री है, ठीक है, ये इसके फ्लावर्स हैं, you can see, can you see it is a very good source of nectar and pollen for honey bees. ये आप देखो कोकोनट है, कोकोनट ट्री है और ये कोकोनट फ्लावर है। Same way if you see this is almond flower, ठीक है। Now this is tamarind tree, tamarind tree यानी कि इमली का पेड़ है, उसके आप फ्लावर्स देखो, जितना जो ज़्यादा फ्लावर्स होंगे उतना ही नेक्टर और पोलन सोर्स अवेलेबल होगा। Now you see this is neem tree, ठीक है, नीम ट्री के देखो आप फ्लावर्स इसके अवेलेबल है। जामुन ट्री देखो आप, ये इसके फ्लावर्स देखो आप कितने ब्यूटीफुल फ्लावर्स हैं। तो ये इस तरह से अगर आप BEE PASTURAGE में ये इस तरह से फ्लावरिंग ट्री you can say या, या फ्लावरिंग प्लांट्स जो हैं वो अवेलेबिलिटी जो है डिसाइड करती है नेक्टर एंड पोलन की कौन-कौन से टाइप का प्लांट्स या ट्री लोकेटेड है, ठीक है। नाउ अगर हम देखें कि जितने लंबे पीरियड तक फ्लावर्स अवेलेबल रहेंगे, ठीक है, यानी कि उतने लंबे टाइम तक हनी जो है वो प्रोड्यूस होगा, राइट। तो ये इस पूरे पीरियड को क्या बोलेंगे, इस पीरियड को बोलते हैं हनी फ्लो पीरियड। एक बार मैं फिर से तुम्हें बताऊंगी हनी फ्लो पीरियड क्या है कि हनी फ्लो पीरियड जो है, it is the, it is the period for which large number of nectar and pollen yielding plants are available in the vicinity of ये भी है, in the vicinity of apiary. Apiary के आसपास कितने पीरियड के लिए nectar and pollen producing, uh, flowers available हैं या प्लांट्स अवेलेबल है, उसको कहते हैं हनी फ्लो पीरियड। और जितना ज़्यादा हनी फ्लो पीरियड होगा उतना ही हनी का प्रोडक्शन ज़्यादा रहेगा, ठीक है। अब एक पीरियड ऐसा आता है कि जब ये फ्लावर्स जो है अवेलेबल नहीं होते, तो उस पीरियड को यानी कि the period when there is no availability of availability of what, nectar and pollen, इस पीरियड को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं डर्थ पीरियड। आ गया समझ में? यानी कि हनी फ्लो पीरियड और डर्थ पीरियड जो है एक दूसरे एकदम अपोजिट जो है पीरियड्स हैं। एक में हनी फ्लावर और इसकी you can say nectar and pollen की अवेलेबिलिटी थी होती है और एक में वो बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं होते हैं। अनदर कैरेक्टरिस्टिक इज़ जो कलर है हनी का, वो बहुत डिपेंड करता है प्लांट के ऊपर। ठीक है, जैसे कि क्लवर, ये देखो, ये ये जो है, ये क्लवर वो है, फ्लावर है। इस, ये इस फ्लावर की यूजुअली पत्तियाँ ना इस तरह से होती है, ती ती पत्तियाँ भी बोलते हैं इसको। ठीक है तो अब आप देखो कि जो ये एक वाइट वाइट क्लवर, इस तरह pink clover, red clover, sweet clover, इस तरह भी होते हैं। तो ये जो क्लवर जो, जो है फ्लावर है, इससे जो हनी प्रोड्यूस होता है वो यूजुअली ना मतलब लाइट कलर का होता है या you can say mild होता है। ठीक है, वेर एज जो सिट्रस फ्रूट्स हैं के फ्लावर्स हैं, जैसे कि ऑरेंज है या फिर you can say lemon है, उससे जो हनी प्रोड्यूस होता है ना वो जो है एक डार्क कलर का हनी होता है। ठीक है, और जो डार्केस्ट होता है ना, डार्केस्ट हनी भी किससे प्रोड्यूस होता है, वो इस फ्लावर से प्रोड्यूस होता है। ये है बकवीट फ्लावर्स। बकवीट को अगर हम हिंदी में कुट्टू, कुट्टू के आटा सुना ना, तो कुट्टू का जो के जो फ्लावर्स होते हैं ना, उससे जो है सबसे ज़्यादा डार्क कलर का हनी प्रोड्यूस होता है। और जो डार्केस्ट हनी होता है ना, वो एक, एक you can say सबसे स्ट्रॉन्ग हनी उसको माना जाता है। ठीक है, नाउ अगर हम देखें कि जो अच्छे हनी प्लांट्स हैं, जो गुड हनी प्लांट्स हैं, वो ना उनको दो कंडीशंस फुलफिल करती हैं, वो करते हैं वो क्या, एक तो ये कि वो जो नेक्टर है वो लार्ज अमाउंट में प्रोड्यूस करते हैं, जो प्लांट्स होते हैं लार्ज अमाउंट में। ठीक है, तीसरा जो है ये सॉरी दूसरा जो है उनका जो नंबर है वो सफिशिएंट नंबर, काफ़ी जो है लार्ज नंबर में अगर वो प्लांट्स जो है अवेलेबल होने चाहिए, ताकि सभी पूरे बी हाइव की या जितने बी हाइव है उनकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरा कर सकें। ठीक है, नाउ अभी इफ़ यू सी जो BEE PASTURAGE है उसका क्या सिग्निफिकेंस, क्या इंपॉर्टेंस है देखा जाए तो इम्पोर्टेंट तो बहुत ही, हालाँकि हमने कर चुके नेक्टर और पोलन वो प्रोवाइड कर रहा है जो है, आफ्टर that otherwise उसके क्या इंपॉर्टेंस है, एक तो ये कि जो क्वालिटी ऑफ हनी है और जो क्वांटिटी ऑफ हनी है वो BEE PASTURAGE पर डिपेंड करता है। अभी हमने डिस्कस ही कर लिया कैसे। ठीक है, ती, दू, दूसरा सिग्निफिकेंस ये है कि ये जो BEE PASTURAGE जो है ये पॉलिनेशन मैनेजमेंट भी आ, आ, के लिए इम्पोर्टेंट है, राइट। तीसरा सिग्निफिकेंस है कि APICULTURE में BEE PASTURAGE की बहुत ज़्यादा वैल्यू है, राइट। होप आपको समझ में आ गया होगा। This is all for BEE PASTURAGE. Thank you very much.